अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम बात करेंगे about Einstein's field equation in matter. Students, last lecture में हमने डिस्कस किया था Einstein's field equation in vacuum. So आज के लेक्चर हम देखेंगे कि Einstein's field equation in matter क्या होता है, ठीक है। तो बेसिकली हमने सेकंड लास्ट लेक्चर में हमने Einstein's field equation को देखा था, ठीक है। उसमें हमने लास्ट पर Einstein's field equation को हमने तीन कैटेगरीज़ के अंदर डिवाइड किया था, ठीक है। दो कैटेगरीज थी vacuum के अंदर, जिसमें एक में हम ग्रेविटेशनल फील्ड को फील्ड की प्रेजेंस में और दूसरी थी उसकी एब्सेंस में, ठीक है। जो थर्ड कैटेगरी है वो है हमारे पास Einstein's field equation in matter, ठीक है। तो इसको जो है वो हमने आज के लेक्चर में डिस्कस करना है। तो सबसे पहले जो हम इसको स्टार्ट करेंगे ना इसके इंट्रोडक्शन के साथ, तो यहाँ से शुरू करते हैं इसको। In Newtonian gravitational theory, the gravitational potential in the presence of matter is given by Poisson's equation, ठीक है। न्यूटनियन ग्रेविटेशनल थ्योरी के अंदर जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल है वो किसी भी matter की मौजूदगी में हमारे पास जो है उसको हम अकॉर्डिंग टू पॉइजन्स इक्वेशन हम उसको इस चीज़ के इक्वल हम लिख सकते हैं, ठीक है। इसको आपने कह देना इक्वेशन नंबर वन का नाम दे देना, ठीक है। So Einstein Einstein thought of including second order derivative of matter of mat of metric tensor, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ, generalization of phi on left hand side and stress energy tensor T U, ठीक है। अब यहाँ पे बात क्या हो रही है, बात हो रही है कि Einstein's thought of including second order derivative of metric tensor, ठीक है। आइंस्टाइन ने सोचा कि इसको जो है ना जो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव है, ठीक है, मैट्रिक टेंसर का, जिसको हमने इस चीज़ से डोनेट किया हुआ है, ठीक है, उसको उसने कहा कि इसके अंदर जो है वो इंक्लूड किया जाए, ठीक है। साथ में उसने और क्या किया, generalization of phi on left hand side and stress energy tensor, ये क्या है हमारे पास, स्ट्रेस energy टेंसर है, ठीक है। सो उसके बाद देखिए यहाँ पे मजीद on generalization of phi on right hand side, he made up relation between metric tensor, ठीक है, जिसको हम जो है वो रिकी टेंसर भी बोलते हैं, ठीक है, ये वाला, ठीक है, उस and consisting metric metric tensor and and matter stress energy tensor T U V S, ठीक है। सो ठीक है, तो इसको हमने क्या देना इक्वेशन नंबर टू। सो उसके बाद देखिए यहाँ पे if energy conservation is is checked in above it should be, ठीक है। अगर हम ऊपर वाली इक्वेशन में अगर हम energy कंजर्वेशन को चेक करें तो वो हमारे पास जो है वो इस ये हमें जो टर्म है, ये वाली टर्म है वो हमें ज़ीरो के इक्वल मिलेगी, ठीक है। इसको हमने कह देना इक्वेशन नंबर थ्री कह देना है, ठीक है। और इसी तरह से ये जो टर्म है इसको भी ज़ीरो के इक्वल रख लेना है, इसको हमने कह देना इक्वेशन नंबर फोर, ठीक है। बट इन एक्चुअली, बट हकीकत में क्या होता है, ठीक है, जो ये वाली टर्म और ये वाली टर्म दोनों जो है वो ज़ीरो के इक्वल नहीं होती, ठीक है। सो उसके बाद देखिए The covariant derivative of Ricci tensor does not vanish. This violates the conservation of energy in suggested, uh, in suggested Einstein's field equation. Then he made a modification in the above field equations to deal with the problems of uh, conservation. Okay, so there exists a tensor whose covariant derivative vanishes. Okay, so Einstein tensor is given by, जो आइंस्टाइन टेंसर है वो हमारे पास इस चीज़ के इक्वल होता है, ठीक है। इसको आपने क्या देना इक्वेशन नंबर थ्री। सो आगे देखें, in the in the same sense as discussed above for the relation between Ricci tensor and stress energy tensor, relation between Einstein tensor and stress energy tensor will be, ठीक है। तो इस चीज़ के इक्वल आ जाएगा ये वाला रिलेशन हमारे पास, इसको हम क्या देते हैं इक्वेशन नंबर फोर। आगे देखें, tracing above equation to check whether above equation actually produces gravity or not, ठीक है। सो हमें जो है ये वाली जो टर्म अपनी सेम एज it is ले लेनी है, ठीक है। So from equation number three, equation number three में जो है वो हमारे पास इसकी वैल्यू पड़ी हुई है, ठीक है। तो उसकी जगह पे हमने इसकी वैल्यू को रिप्लेस कर दिया, तो हमें फाइन ये वाली इक्वेशन मिली है, ठीक है। सो उसके बाद अब हम जानते हैं कि ये वाली जो टर्म है वो इसके बराबर होती है, ठीक है। तो उसकी जगह पे हमने यहाँ पे क्या पुट कर दिया है, ये वाली टर्म पुट कर दी है, ठीक है। सो आगे देखें मज़ीद इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें जो है अब ये देखें ये फोर है, ठीक है, फोर के इक्वल है। अब यहाँ से टू वन ज़ार टू, टू टू ज़ार फोर हो जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास आ जाएगा R minus two R is equal to K T. So यहाँ से जो है वो एक एक आर जो रह जाएगा, ठीक है। अब जो माइनस आर होगा वो माइनस दूसरी साइड पर शिफ्ट हो जाएगा। सो हमने क्या देना equation number five. By using three and five in four we get, अब इक्वेशन नंबर थ्री और फाइव को जो है वो इक्वेशन नंबर हमने जो है वो फोर में पुट कर देना है, ठीक है। जब हम फोर में पुट करेंगे तो उसकी जगह पे यानी कि इक्वेशन नंबर फोर में आपको जहाँ पे आर नज़र आ रहा होगा ना वहाँ पे जो है वो आपने ये वाली टर्म इसकी वैल्यू पुट कर देनी है, ये वाली वैल्यू पुट कर देनी है, ठीक है। सो तो यहाँ पे जब हम इसमें इसमें से जब हम के को कॉमन ले लेंगे या सिंप्लीफिकेशन करेंगे तो वहाँ से हमें मिलेगी इक्वेशन नंबर सिक्स। तो ये हम लिख सकते हैं hence this equation is known as Einstein's field equation in the presence of gravitational field in matter. यही वो इक्वेशन है जो कि हमें मिलती है, Einstein's field equation है, ठीक है, जो कि हमें किसी भी ग्रेविटेशनल फील्ड की प्रेजेंस में किसी भी मैटर के अंदर, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं Einstein's field equation. तो बस ये था हमारा आज का लेक्चर जिसमें हमने डिस्कस किया है Einstein's field equation in matter. So मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।